अभी हम एक किसान के पास आए हुए हैं और वो अभी केटलिज का परियोग कर रहे हैं ठीक है अपने गयों पर जिस गाय को अभी आप लोग देख रहे हैं आध तो दॉन पहले, बीबारे में आधी आपको अपको बतायांगे व्यों बीमार कैसे पड़ी और कैट़से कैसी ठीक हुए ठीक है? आएए भाई नमस्कास अभी आप बतायांगे कि आप एक हमारे किसान भाईयों को कि आपके जो गाय है यह बिमार कैसे पड़ी थी और कितने दिलों से बिमार थी जुवात में इसका पेड़ दरा धुगा तल उसका लेकरींगा पे साथ रुग गई थी इसको दवाय करवाएं कांके बोड़िया कांके डाक्टर से इसमयां को काफी खर्च पड़ी करी 15 दिन से गाय कुछ ने खड़ा हुना खाई थोड़ा मोड़ा पानी भर चार पांस लीटर पी रही थी शुबार साम करके शुचे अर उसको साबु दानार मिश्री इसको पिलाक रखते थे दोनों टाई शुबार साम और इसका शरीर क्या था उस्टेम सरीर एकदम उसका फून के सम ह हो गया था ने गाय एकदम कितना दिन से कितना खालती अलाई वैसा एकदम दिख रहा था रिसका मन कान भी फररर रहा था जाय कर रहा था पंदरा दिनों से हम इसको बहुत दवा भी रोकी है नई ठीक हुए उसके बाद आपको ये केटेलिज कहां से मिला आपको राजिंद अधर भाई इधर आये थे घूमने हां को राजिंदरे बताया कि दवा खिलाई है तो ठीक होगा आपके ताम इसका दवा में भी बिस्वास नहीं किये थे काज भूलेंगे बात में है तर साम को दिये तो साम को नहीं खिलाए गाय बट गया तल उठवे नहीं कर रहा था था इसका दूसरा दिन पर गाय अपने बटने लगा थोड़ा मड़ा खाना सुरू किया तेट वी दू दिन के बाद एकदाम देशाब पहले था वैसे हो गया तर दीरे-देरे अच्छा खा रहे तर पंदरा दिन एकदम बिल्कून नहीं खाया तो अभी अभी कैसी है आपकी अ दूद में दूद के शतेरी करते लिए का कभीन वाल था चेह महिना से मैं ठीज हारा है उप नहीं हो रहा है दूद तो अब आर भी कभी दूद देख सुछा थेखे है तो अबी आप हमारे किसां भायों से क्या कहना चाहेंगी इस के चल्पिश के बारे में इस दुश के बा झाल झाल